राध है मेरी स्वामिनी मै राध है को दास जनम जनम मोह दीजियो श्री व्रिंदाव नवाद राधा तुम बड़ भागिनी कौन तपस याकिन तीनों लोक के नात है सो तेरों आदी जय राधा माधव कुंज बिहारी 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 जय राधा माधव कुंज जय राधा माधव कुंज बिहारी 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 जय राधा हुआ जय राधा माधव कुंज झाल जय राधा माधव कुंज बिहारी ऑ視रे लिए कर दो कर दो कर दो जय राधा माधव कुण्य बिहारी जय राधा माधव कुण्य बिहारी जय राधा माधव कुण्य बिहारी हरे किष्णा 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 हरे हरे राम हरे राम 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 हरे राम राम हरे हरे किष्णा हरे किष्णा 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 हरे हरे राम हरे राम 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 हरे पराम हरे किश्णा green रख़किश्णा on स् सुना किश्णा घर किश्णा honor हरी शना किश्णा cmč और घर अरे राम हरे राम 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 हरे ओरे हरे किष्णा हरे किष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम राम हरे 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 किष्णा हरे किष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम राम हरे हरे रेम से गाई ये खुष्णा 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 हरे राम हरे राम, राम राम हरे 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 खिशना हरे खिशना, खिशना किशना हरे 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 राम हरे राम, राम राम हरे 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 खिशना हरे खिशना किशना हरे हरे Hare rama haray rama Ram rama haray haray Hare Krishna haray kårstrna Krishna haray haray Hare rama hari rama rama haray haray Hare Krishna haray k訂egal पर आख कृष्णा किशना हरे हरे राम हरे राम। पर देहरे में किशना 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 हरे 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 राम हरे राम, हरे राम, हरे ro रे हरे खिश्णा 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 हरे अरे राम, राम, राम राम, हरे हरे बोलो हरे किशना हरे किशना किशना हरे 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 रामो हरे रामो राम रामो हरे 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 किशना हरे किशना किशना हरे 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 रामो हरे रामो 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 हरे हरे Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare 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 Rama, Hare Rama, RAM Rama Hare Hare किष्वा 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 किष्व राम राम हरे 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 खिष्णा हरे खिष्णा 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 राम राम हरे हरे नाम महाधन है अपनों नहीं दूसरिसं पति और कमानी नाम महादन है यपनो नहीं दूसरिसं पति और कमानी छोड यटारी यटा जग की हम को कुचिया ब्रज माही बनाने तूक मिले रसिको की सदा और पीबन को यमुना जल पानी तूक मिले रसिको की सदा और पीबन को यमुना जल पानी अमय औरन की परवा नहीं अपनी ठकुराने शिराजि कराई अपनी ठकुराने शिराजि कराई राधा गिरि धरी राधा गिरि धरी जर राधा गिरि धरी राधे जगनाता जगनाता बलत वाजय सुबादा जगन्नाखा जगन्नाखा पलदेवा जय सुभादा गोरनिताई जय गोरनिताई गोरनिताई जय गोरनिताई प्रभुपाद प्रभुपाद शिल प्रभुपाद जय प्रभुपाद प्रभुपाद शिल प्रभुपाद जय प्रभुपाद प्रभुपाद शिल प्रभुपाद जय जय प्रभुपाद शिल प्रभुपाद शिल प्रभुपाद जय प्रभुपाद शिल प्रभुपाद शिल प्रभुपाद शिल प्रभुपाद रम्या काचि दुपासना ब्रजबधु वरगेनया कल्पिता श्रिमद भागवतं प्रमाण ममलं प्रेमापुमर्तो महाँ श्रिचेतन्य महाप्रभुमतमिदम् तत्रादरोनपर श्रिचेतन्य महाप्रभुमतमिदम् तत्रादरोनपरन् वन्षे विवुशितकरा नवनीरदाभाः पीताम्बरदरुनबिम् बफलदरुष्ठा पुर्णेंदुसुन्दरमुखात् अरविंदनेत्रात् कृष्णात् परं किमपें तत्व अहम्न जानें। योंतः प्रविष्यमम् वां चमिमां प्रसुपतां। संजीवयत्य खिलशत् तिधरस्वधाम्ना। अन्याश्चहस्त चरण श्रवणत्वगादी। प्राणान्नमो भगवते पुरुषायतु भ्यम। करार विंदे नपदार विंदं। मुखार विंदे विनिवेशयंतं। वतस्यपत्र स्यपुटेशयानं। बालं मुकुंदं मनसास्मराः। श्रीक्रिष्ण गोविन्दहरे मुरारे। हिनात नारा यणवा सुदेव। जिहवे विवत्स्वा मृतमेत देव। गोविन्द दामो दर्मा धमे। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। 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 शुदेवाय। शुद्ध भगवतम सकंद ज्यारह अध्यायदो शुद। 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 अंतराश्टिय कृष्ण भावना मृच संग के और से प्रस्थापित श्रिमद भागवत कता के तृतिय दिवस में हारदिक स्वागत करते हैं परम स्वाग्य से विभुशित भगवान सी क्रिष्ण के पिता का स्थान जिनोंने ग्रहन किया है ऐसे वसुदेव जी की घर पर श्रि नारद मुनी का आगमन हुआ नारद जी जैसे संत घर पर पदारे हैं अत्ह वसुदेव जी के रदे में अत्यंत हर्ष हुआ वसुदेव जी ने अनेको प्रकार से नारद मुनी का स्वागत किया उनकी पूजा की बहुत सुन्दर हार माला पहिनाई और अपनी वाणी से नारद जी का अनुमोधन किया नारद जी आप हमारे घर पर पदारे हों आज हम धन्य हो गए वास्तों में बगवान की मुझ पर कृपा है आज तो घर बेटे गंगा प्राप्त हो गई आज में धन्याती धन्य बन गया नारद जी में ये जानता हूँ आप जैसे संत जब इस जगत में विचरण करते हैं तो मात्र हम जैसे लोगों का उद्धार करने के लिए आपका हमारे घर पर आना इसमें आपका कोई स्वार्थ नहीं है मुझ जैसे अधम पर कृपा करने के लिए आप हमारे घर पर आये संसार के देवता इस जगत के जिवों को कभी-कभी सूख देते हैं तो कभी-कभी दूख देते हैं मनुष्य से कोटी गुना सरेष्ट हैं देवता लेकिन इसे देवता भी मनुष्य को कई बार दूख प्रदान करते हैं परन्तो आप जैसे संत आप जैसे साधू तो मात्र मुझ जैसे दीन हिनों के उपर कृपाही करते रहते हैं भूता नाम देव चरीतम सुखा यच दुखा यच परन्तो आप जैसे सत दीन वचसल जैसे गाय अपने बश्डे की सेवा करती हैं वैसे आप हमारे उपर कृपा करने के लिए यहां पर आये हो और इस अंसार में सब जगह पर स्वार्थ देखा जाता है परन्तु मात्र भगवान और भगवान के भगवान के भक्तों में स्वार्थ नहीं होता है हे तु रहीत जगर जुग उपकारी तुम तुमार सिवक अशुरारी इस अंसार में स्वार्थ रहीत सेवा करने वाले स्वार्थ रहीत क्रिपा करने वाले मात्र भगवान और भगवान के भग्त आप भगवान से विष्णु के महान भग्त हो अच्यूत आत्मना अच्यूत में भगवान विश्णु में आपका मन पूर्ण रूप से लग चुका है और इसलिए भगवान में जो करुणा होती है वही करुणा आपके रदई में है वक्तवी संसार में जो व्यक्ती भगवान की भगती करता है उनके अंदर भगवान की तरह करुणा परकट हो जाती है बलकि शास्त्रों में तो यहां तक कहा गया भगवान के रदे में जो करुणा है उस करुणा से कोटी गुना सरेष्ट भगवान के भक्तों में करुणा होती है नहीं तो विचार कीजिए बगवाण सी रामचंद्रे इस पृथ्वी पर आये और बगवाण ने यह भी देखा उनके सामने अने को असुर कडे थे रावन खड़ा था कुम्ब कर्ण खड़ा था बाली भी उनके सामने था परंतु भगवान शी रामचंद्र ने सब को मार दाला कृष्ण आये तो कृष्ण ने भी अगासुर बकासुर त्रिनावर्त आदी को मार दाला शी चैतन्य महाप्रभु आये उनके रदे में कुछ करुणा देखी गई क्योंकि राधा रानी के भाव को लेकर आये थे और शैतन्य महाप्रभु ने अपनी करुणा से संसार के जिवो का उद्धार किया पात्र अपात्र देखे बिना मलेच यवन पाशान रदेई मलेचों को भी अपने रदेई पर लगाकर अपने गले से लगाकर महाप्रभु ने अपनी शुद्ध भक्ती का दान किया लेकिन फिर भी वक्तो वह महाप्रभु ने अपनी करुणा मात्र भारत में और भारत में भी ही बंगाल में अपनी करुणा बर्शाई चैतन्य महाप्रभु अपनी करुणा को मात्र भारत में सिमित रखे और मात्र बंगाल आधी प्रांत में अपनी करुणा बरसाए परंतु धन्य है वसंत जो वगवान राम की करुणा को लांग गए जो वगवान कृष्ण की करुणा को लांग गए यहां तक चैतनिय महाप्रभु की करुणा को लांग कर कृष्ण ने भगवत गिता की अंत में कह दिया कि यह गीता का ग्यान किसी पापी को मत सुनाना किसी अश्र दालू को यह गीता का ग्यान मत सुनाना कृष्ण ने चेतनियम आप्रभु ने शास्त्र का ज्ञान दिया परंतु से सिमित कर दिया लेकिन दन्य है वसंत जिनों न इसी ग्रंत इसी शास्त्र का ज्ञान भारत में ही नहीं इंटरनेशनल पूरी दुनिया में प्रदान कर दिया भगवान की करुणा में भी लिमिटेशन देखा गया परन्तु शिल प्रवपाद जी की करुणा में कोई लिमिटेशन नहीं शिल प्रवपाद जी की करुणा में भस्त में प्रवपाद की करुणा भगवान से भी महान साबित होई कहने का तात्पर यह है भक्त के रदय में भगवान से भी ज़्यादा करुणा होती है हे करुणा में नारज जी आप हमारे घर पर आए और वैसे तो आपको देखकर आपका दर्शन करके हम कृतार्थ हो गए वैसे तो आपका दर्शन करने के बाद अब कुछ बाकी नहीं रहता है क्योंकि वैस्णों का दर्शन ही जीव को पवित्र कर देता है दर्शन पवित्र करो यही तोमार गोणा है नारद मुनी आपके दर्शन से ही हम कृतार्थ हो गए लेकिन फिर भी हमारे मन में कुछ जिग्यासा है कुछ प्रश्न है क्या जिग्यासा है नारद मुनी पूछे वसुदेव जी आपके मन में जिग्यासा है क्या जिग्यासा है ब्रह्महन तथा पिप्रीच्छामों धर्मान भागवताम स्तवर यान्शुत्वाश्रद्यामर्त्यों मुच्यते सर्वतो भयाः हे ब्रह्मन हे नारद जी आप ब्रह्मन हो ब्रह्मन का अर्थ आप समस्त वेदो के पारंगत हो आपने ब्रह्म रुपी शास्त्र को समझा है आत्मसात किया है और ब्रह्म को भगवान को ही अपना लक्ष मानते हो आप सरवग्य हो आप सब कुछ जानते हो अतह अहम प्रिच्छामी हम लोग आपको कुछ पूछना चाहते हैं वसुदेव जी नारद मुनी के चरणों में बैठे हैं और नारद जी के चरणों में बैठकर जिग्यासा कर रहे हैं मैंने कल बता हैं इसकार थे नारद जी एक आसन पर बिराजमान है उनके चरणों में वसुदेव जी अकेले नहीं बैठा है नारज जी के चरणों में वसुदेव जी के साथ उनकी पत्नी देव की और पुरा फैमिली बैठा है तो हम आप से कुछ पुछना चाहते हैं इस संसार के लोग पहले तो साधू किसी के घर पर जाते नहीं है और यदि भाग्ये से साधू किसी के घर पर आ भी जाए तो साधू के मुख से कुछ सुनने से बदले यह खुद अपनी कथा प्रारम करता है कुछ कि साधू घर पर आते महराज अभी अभी नयानया घर लिया 25 लाग का फंडीर बनाया अच्छे से अच्छे कारी घर को लाकर यह तयार Κरवा यह कबाड कैसा है यह ड्रॉइंग रॉम कैसा है यह बालकनी कैसी है तेरी बालकनी देखने साधू आया है साधू तेरा उद्धार करने आया साधू का वास्तवी क्लाव हम तप ले सकते हैं जब वह अपने मुख से कुछ उबदेश करे और देखिए भगवान के पिता यह कोई साधारन व्यक्ति नहीं है भगवान सी कृष्ण के पिता वसुदेव जी आज नारत्मुनी को कहते हैं प्रिच्छा मी मैं कुछ पुछना चाहता हूं मैं कुछ जिग्यासा मुझे आप से कुछ सुनना है भगतो जब भी सादू के साथ मिलन हो जाए सादू हमारे घर पर आए या हम सादू के पास जाए तो और कुछ आशा रखे बिना उनके मुख से कुछ सुनने की आशा रखना है क्योंकि सादूगन इस संसार में जिवो का कल्यान मात्र अपनी वानी से ही कर सकते हैं नरतम दाश्ठा कुरु प्रेमभक्ति चंद्रिका में लिखते हैं गुरु मुख पदम वाक्य चीते ते करी हैं एक्य गुरु के मुख से निकला हुआ वाक्य ही हमारे चीत को पवित्र कर सकता है हमारे रदय को हमारे अंतर आत्मा को शुद्ध बना सकता है इसलिए पूछना चाहिए संतों के चरणों में बैड़कर जिग्यासा करने कुछ लोग के मन में इतना अहंकार होता है कि दुसरों को जिग्यासा भी नहीं कर पाते हैं सोचते हैं यदि मैं पूछ लूँगा तो मैं छोटा बन जाओंगा सामने वाले क्या सोचेंगे कि मुझे तो इतना भी नहीं ग्यान है मुझे तो इतना भी नहीं पता है बड़े बड़े लोग कथा में आने के लिए लजजित होते हैं शरम रखते हैं हम कथा में जाकर नीचे बैठेंगे आज तक घोड़े के उपर बैठे हाथी के उपर बैठे एसी कार में बैठे फ्लाइट में चड़े तो क्या हम नीचे बैठेंगे कभी-कभी सादू के मुख से उबदेश सुन्ने में भी शर्म लगती है अहंकार के कारण सादू के चरणों में बैड़कर व्यक्ति जिग्यासा नहीं कर सकता है परंत वसुदेव जी आज बहुंँ सुन्दर आपनी आचरीत प्रभु जीवेर सिखाए अपने आचरण से जगत के लोगों को सिखा रहे है कि जब नारज जैसे संत घर पर आए तो नम्रता से बिलकुल नम्र होकर उनके चरणों में बैठ जाना चाहिए और पूछना चाहिए प्रिच्छा में बिना नम्रता के न तो हमें ज्ञान प्राप्त हो सकता है न सादू संतों की कृपा मिल सकती है नम्रता अत्यन तावशक है बिना नम्रता के न तो हम बड़े धनी हैं हम बहुत बड़े स्ववाग्यशाली है कि हमें इस ब्रम्म मद्व गोड़िय संप्रदाय में शिक्षा दिख्षा का अस्थान प्राप्त हुआ क्योंकि इस दुनिया में भगवान को प्राप्त करने के लिए बहुत लोग मेनत कर रहे हैं अनेकों लोग अपने मन से अपनी बुद्धी से कृष्ण को भगवान को प्राप्त करना चाहते हैं लेकिन वे लोग बड़े भाग्यशाली हैं जो चैतन्य महाप्रभू की संप्रदाय में भगवान को प्राप्त करने का प्रियास कर रहा है क्योंकि कृष्ण को कैसे प्रसन करना कृष्ण को कैसे प्राप्त करना इस दुनिया में सबसे ज़्यादा कौन जान सकता है यदि ये प्रश्ण किया जाए तो इसका एक ही उत्तर आएगा कृष्ण को प्रसन करना एक ही व्यक्ति और वो है शिमति राधारानी श्रिमति राधारानी कृष्ण को जितना प्रसन करना जानती है उतना दुनिया का कोई व्यक्ति नहीं जानती है और वक्तो वही राधा का भाव लेकर चैतन्य महाप्रभु आये है इसलिए चैतन्य महाप्रभु ने अपने इस परंपरा में अपने इस संप्रदाय में राधा के पास कृष्ण को प्रसन करने का जो गुही अग्यान था जो सिक्रेट था वो अपने भक्तों को प्रदान कर दिया है और वो सिक्रेट क्या है चेतनिय महाप्रभु जानते हैं राधा रानी जानती है कि इस संसार में कितना भी साधन करो कितनी भी महिनत करो कृष्ण क प्राप्ता नहीं किया जा सकता रूब गोश्वामी ने भक्तिर शामुशम laşिंदु में जहां पर भक्ति की विशेशता का वरनन्द reject highest हैं तो कहते हैं भक्ति सू दूर благ अ क्लेशागनी शुबधा मोक्ष सांद्रानन्द विशेश आत्मा मैं कहते हैं सूद उरलबा ये भगती जो है सबको प्राप्त नहीं होती कृष्ण को प्राप्त करना अतियंत कटिन है कुछ लोग सोचे कि मैं इतना कर लूँगा तो कृष्ण मुझे मिल जाएंगे इतनी चीज कर लेने से कृष्ण प्राप्त हो जाएंगे कभी नहीं कृष्ण कोई वस्तु नहीं है कि जिसको खरीदा जाए कृष्ण अखिल ब्रह्मांद नायक है अननकोटी ब्रह्मांद के अधिपती है उसे प्राप्त करना अतियंत कटिन क्योंकि जो व्यक्ति कृष्ण को प्राप्त कर लेता है कृष्ण उनके हाथों का खिलोना बन जाते है कृष्ण उनके हाथों में बंद जाते है जैसे यश्वदा ने कृष्ण को बांध लिया तो भगवान बंदना नहीं बड़े बड़े प्रयासों की द्वारा कृष्ण को प्राप्त नहीं किया जा सकता लेकिन चैतन्य महाप्रवु ने एक बहुत सुंदर सिक्रेट बताया कि वैसे तो कृष्ण नहीं मिल सकते हैं लेकिन यदि रदे में नम्रता प्रकट कर दो अपने आपको नम्र बना दो दीन हीन बना दो तो शायद हमारी नम्रता को देखकर भगवान के रदे में करुणा आ जाएगी और कृष्ण कहें देंगे बस अब बहुत हो गया अब मैं इसे मेरा अपना बना लूँगा अब ये मेरा बनने के लिए योग क्यों हो चुका रास्ते में कोई भिकारी किसी के साथ जगडा करने लगे मुझे पांच रुपिया दो दस रुपिया दो पंदरा बीस पचास हो सकता है कोई आदमी उसे पैसा न दे लेकिन वो नम्रता से जूक कर दीन हीन बन कर यदि हमारे पास आए रदे में करुणा आ जाए तो हम उसे धन दे सकते हैं भगवान को प्राप्त करने के लिए नम्रता होने चाहिए हमबल जाएस और गुरु के मुख से उपदेश ग्रहन करने के लिए नम्रता क्रिपा प्राप्त करने के लिए नम्रता चाहिए बगतो क्रिपा का स्वभाव पानी की तरह है जैसे पानी को उपर से छोड़ते हैं तो वो नीचे की और जाता है वैसे ही कृपा सादू संतों के चीत से निकलती हैं तो नीचे की और जाती है जिनके जन्म के समय देवता लोग प्रकट हो गए थे आकाश और आकाश वानी की थी कि ये व्यक्ति जीवन में कभी जूट नहीं भोलेगा इतने महान भगवान के पिता होते हुए भी रदई में नम्रता हैं और नारजी के चरणों में बैठे हैं कोई आदमी अकेले कोने में जाकर किसी से थपड भी खा लेगा चरण भी पकड लेगा लेकिन पत्नी और बच्चों के सामने यह बहुत बड़ी बात है अपने पत्नी बच्चों पुत्र पोत्रों के साथ वसुदेव जी नारजी के चरणों में बैठे हैं और चरणों में बैठकर जिग्यासा कर रहे हैं ब्रम्हन तथा पिप्रीच्चामों धर्मान भागवतामस्तवर्ण ये ब्रम्हन ये नारजी मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूँ मेरी कुछ जानने की इच्छा है था मानू नारजी कहें क्या जानना चाहते हो तब कहते हैं धर्मान भागवतामस्तवर्ण ये नारजी मैं आपके मुख से भागवत धर्म के विशे में जानना चाहता हूँ धर्मान भागवताम नारजी मैं धर्म के विशे में कुछ सुनना चाहता हूँ धर्मान शब्द महत्व पुर्णा है आज वसुदेव जी नारत मुनी के मुख से धर्म के बारे में सुनना चाहते हैं बग तो सुनना तो हम लोग भी चाहते हैं लेकिन फिलम के गाने हैं संसार के समाचार न्यूज अने को प्रकार की बात है परंतुव व्यक्ति धन्य है जो धर्म के विशे में सुनना चाहता है और उसमें भी भागवत धर्म के विशे में चाहता है धर्म का अर्थ क्या है प्रायो ये शब्द हम हमारे जीवन में कई बार इस्तिमाल करते हैं कई बार हम लोग बोलते हैं धर्म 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 सरव प्रतम आज हम यह जानेंगे धर्म का अर्थ क्या है वसुदेवजी के प्रश्ण को यदि समझ लिया जाए तो आगे उत्तर समझने में कठिनाई नहीं होगी दर्म का अर्थ क्या है लग तो पूर्ण रूप से रिसर्च किया जाए तो धर्म के तीन अर्थ होते है धर्म का एक अर्थ है कर्तव्य धर्म का दुसरा अर्थ है स्वभाव, स्वरूप और धर्म का तीसरा अर्थ है भगवान की वानी दर्म का प्रतम अर्थ कर्तव्य आई ये तीनो दर्म की तीन व्याख्या है हम तीनो व्याख्या सुनेंगे और दर्म की इन तीनो व्याख्या के द्वारा दर्म का वास्तविक अर्थ क्या है ये समझेंगे दर्म का प्रतम अर्थ है कर्तव्य धर्म का सीधा अर्थ शास्त्र में कहा गया है कर्तव्य फक्तो जब से हमारा इस जगत में जन्म हुआ है तब से इस जीव का संसार के प्रती संसार के लोगों के प्रती कुछ ना कुछ कर्तव्य है जैसे ही जन्म होता है तो जन्म होते ही व्यक्ति के उपर माता के प्रती कुछ कर्तव यह होता है जैसे मात्री धर्म कहते हैं पिता के प्रती कुछ कर्तव यह होता है पित्रु धर्म कहते है पत्नी के प्रती कुछ कर्तव यह होता है पुत्रों के प्रती कुछ कर्तव्य होता है अपने समाज के प्रती कुछ कर्तव्य होता है अपने देश के प्रती कुछ कर्तव्य होता है भक्तों इन कर्तव्य को धर्म कहा जाता है परन्तु किसी भी व्यक्ति के दो प्रकार के कर्तव्य होते हैं एक होता है शरीर का कर्तविया और दूसरा होता है आत्मा का कर्तविया ज्यान से शुनिए फ़ला टेक्निकल विशई है एक होता है शरीर का कर्तविया और दूसरा होता है आत्मा का कर्तविया क्योंकि भग तो ये जो शरीर है हम हमारी जो पैचान है तो हमारे इस शरीर में दो वस्तु है एक सत और दुसरी असत एक शरीर है और दुसरी है आत्मा तो ये जो शरीर है, इस शरीर का कर्तव यह है, माता की सेवा करना, पिता की सेवा करना, पतनी की, पूत्र की, भाई की, बंदू की, समाज की, देश की, ये सारी सेवा करना ये शरीर का धर्म है ये शरीर का कर्तव यह है कि और दूसरा करतव यह हैं आत्मा का करतव यह क्योंकि आत्मा को जन्म देने वाले परमात्मा है कर मत मसे आत्मा का प्राकट्य होता है टेक्निकल सब्जेक्ट एक दृस्टान के साथ समझ सकते हैं जैसे नमक का गून है खारा लगना सोल्टी लगना है तो कुछ बचेगा नमक में से यदि खारापन निकाल दिया जाए तो कुछ नहीं बचेगा तो ये खारा ये सोल्टी लगना ये नमक का धर्म है ये धर्म की दूसरी व्याद क्या है जैसे मिस्री आप जानते हैं खड़ी साकर जैसे मिस्री क का गुण है मिठा लगना स्वीट लगना मिश्री में से यदि मिठापन निकाल दिया जाए तो कुछ बचेगा तो मिश्री में मिठापन जो है वो मिश्री का धर्म है वैसे ही हम लोग आत्मा है और आत्मा में से आत्मा का स्वरुपगत स्वभाव यदि निकाल दिया जाए तो आत्मा सुखी नहीं रह सकती है तो आत्मा का स्वरूपगत सुभाव क्या है जैसे नमक का सुभाव है मिठा लगना मिश्री का सुभाव है खारा लगना मिश्री का सुभाव है मिठा लगना वैसे आत्मा का धर्म है प्रेम करना यदि आत्मा मेंसे ये प्रेम नाम का तत्व निकाल दिया जाए तो वह कभी सुख ही नहीं रह सकती उनका अस्तित्व सुख में नहीं रह सकता तो आत्मा का प्रमुक धर्म है प्रेम करना इस संसार में आपने देखा होगा हम सब जिवात्माये हैं और इस संसार में व्यक्ति अनेको कर्म अनेको कार्य करता है लेकिन जन्म से लेकर मुर्त्यू तक प्रेम करना नहीं भूलता है जैसे ये जन्म लेता है तो माता से प्रेम करता है माता दो मिनिट भी दूर चली जाए तो रोने लगता है वैसे माता का कुछ खास काम नहीं होता है लेकिन माता सामने होनी चाहिए जन्म से माता से प्रेम करता है कुछ दिन के बाद जब बड़ा हो जाता है देखता है माता कुछ काम की नहीं है पिता जी जो है खिलोने लेकर आता है इसलिए माता से वो प्रेम पिता जी में डायवट हो जाता है फिर कुछ दिन के बाद पिता जी अपने पुत्र का स्मरण करके घर पर आये दरवाजा खुला तो पुत्र घर पर नहीं पिता जी ने अपनी पत्नी को कहा गया हमारा चिंटू मिंटू जो भी नाम रखा वो अब आपका नहीं रहा पहले मेरा था फिर आपका हुआ अब हो हमारा नहीं रहा देखो अपने बच्चों के अपने मित्रों के साथ करता है मादा पिता चिलाते हैं बुलाते हैं लेकिन मित्रों को छोड़ कर नहीं आता है मित्रों के साथ प्रेम करता है कुछ दिनों के बाद जब कॉलेज में आता है तो मित्र लोग खड़े रहता है कि वो चिंटू नहीं आया हमने उनको बुलाया था तो दुसरा मित्र कहता है कि अब वो नहीं आएगा क्यों नहीं आएगा क्योंकि अब उसको वो मिल गई है माता से प्रेम किया पिता से प्रेम किया मित्र से प्रेम किया फिर गल्फ्रेंड से प्रेम किया यहां पर सभी समाज बैठा है इसलिए सब के लिए कुछ ना कुछ तो बोलना है पिर दीरे-दीरे कॉलेजों में गल्फरेंड में भी बहुत सारा प्रें मदलता रहता है और फिर एक दीन अच्छी लड़की को देखर शादी कर लेता है वही प्रेंप अपनी पत्नी में हो जाता है फिर कुछ दिन के बाद बच्चा होता है तो उसका फ्रेम बच्चे के साथ हो जाता है फिर वो बच्चा दिरे दिरे बड़ा होता है और अपने पिता को घर से धक्का मार के निकाल देता है माता पिता घर से निकल जाते हैं समंदर के किनारे एक बहुत सुन्दर घर बनाकर रहते हैं, पत्मी मर जाती है बुड़ा अकेला समंदर के किनारे घुमता है और जब घर पर भोजन बनाने वाला नहीं होता है तब आदमी बिश्कुट खाता है यह बिश्कुट खाने वाले के उपर बहुत दया आती है तो बुड़ा समंदर के किनारे चलते चलते बिश्कुट खाता है और बिश्कुट काटे काते दो तिन बिश्कुट गीर जाते है एक कुटा दोड़ कर आता है बिश्कुट खा जाता है और उस बुड़े के पीछे पीछे चलता है कि और बिस्किट मिलेंगे बुड़ा घर पर चला जाता है कुट्टा उनके साथ-साथ बुड़ा अपनी लकडी से कुट्टे को भगा देता है दर्वाजा बंद कर देता है दूसरे दिन सुबह दूद लेने के लिए दर्वाजा खोलता है तो कुट्टा उनके घर के सामने बेठा हुआ दिखता है तब बुड़ा सोचता है मैंने मेरे जीवन में कितने लोगों से प्रेम किया मा से प्रेम किया, बाप से किया, मित्रों से किया, गल्फ्रेंड से किया, पत्नी से किया, पुत्र से किया, समात से किया, देश से किया, लेकिन आज इस दुनिया में मेरे साथ वास्तविक प्रेम करने वाला कोई है, तो ये कुत्ता है, और उस्कुते महासुए को अपने घर पर वेलकम कर देता है। कैं। उसके साथ खहिलता है कुत आपर मरने की बाद भी कुत्ता है। अंतकाले चे अंतकाल में। कहने कातात परी हैं। यह यह वग तो खुष्य कताने हैं इम इस अंसार की जीयों की व्यता है। और आपने इस कता में देखा होगा कि जन्म से लेकर मुरुत्यू तक बाकी से पदलते रहे लेकिन एक चीज कॉंश्टन्ट रही और वो है प्रेम व्यक्ति इस जीवन में वास्तों में देखा जाए तो वो प्रेम खोज रहा है वो प्रेम खोज रहा है और वक्तों सीधी सी बाद है इस संसार में किसी भी व्यक्ति से प्रेम करोगे तो वो प्रेम कभी संबव हो नहीं सकता है क्योंकि हम आत्मा है और आत्मा का गुण है सत चीत आनंद यह सवत चित आनन्दमई आत्मा का प्रेम मात्र चिन्मई परमात्मा से ही संभव हो सकता है आत्मा का प्रेम किसी जड़ देह के साथ किसी जड़ शरीर के साथ नहीं हो सकता इस संसार में कोई पुरुष किसी स्त्री को कहे कि मैं तुमसे प्रेम करता हूँ I love you, बिल्कुल गलत यह बिल्कुल संसार का गलत स्टेटमेंट है क्योंकि आत्मा का प्रेम, चिन्माई आत्मा का प्रेम किसी जड़ देह के साथ, किसी शरीर के साथ होई नहीं सकता है और यदि ब्रह्म के कारण, अज्यान के कारण किसी देह से, किसी जड़ शरीर से प्रेम कर भी ले तो वह जीव कभी सुखी नहीं हो सकता है कभी सुखी नहीं हो सकता इस संसार में कुछ लोग समझते हैं कि I am fall in love मैं इससे प्रेम करता हूँ, वास्ता में वो लव नहीं है, वो लश्ट है काम है कामना के कारण स्त्री और पुरुष का संबन प्रेम नहीं है तो इस संसार में जिव रात दिन प्रेम दुणता है क्यों? क्योंकि आत्मा का सुवाव है प्रेम करना जिसे नमक का सुवाव है खारा लगना मिस्री का सुवाव है मिठा लगना वैसे आत्मा का सुवाव है प्रेम करना आत्मा राद दिन प्रेम दूनती है कभी पत्नी में प्रेम दूनती है कभी आत्मा पुत्र में प्रेम दूनता है कभी ओफिस से प्रेम दूनता है कभी पैसे में प्रेम दूनता है कभी गाड़ी में कभी बंगले में कभी मित्रों में लेकिन वह प्रेम कहीं भी स्टेबल नहीं रहता क्योंकि संसार के लोग आत्मा के प्रेम को कभी भी पूर्ण नहीं कर सकते हैं तो एक व्यक्ति दुसरे व्यक्ति से प्रेम इसलिय करता है कि ताकि प्रेम करने वाला व्यक्ति ही इस प्रेमी की इच्छा को पूर्ण करें यह होता ना प्रेम क्यों होता है मैं उस लड़के से बहुत प्रेम करते हूँ क्योंकि वह लड़का मेरी सारी इच्छा पुर्ण करता है और यदि इच्छा पुर्ण ना करे तो प्रेम रहेगा नहीं रहेगा इसलिए आपने देखा होगा शादी के पहले बहुत प्रेम होता है फिलम देखने जाते हैं होटल में जाते हैं गाडन में घुमते हैं और शादी के बाद सारा प्रेम खतम हो जाता है क्योंकि शादी के पहले नया नया बिजनेस होता है पैसे जमा किये होता है जेब भी गरम होती है और एक नया नया अट्रेक्शन होता है इसलिए लड़का लड़की के उपर पूरुष्त्री के उपर पैसे खर्च करता है शादी के बाद पत्नी कहती है चलो फिलम देखने तो कहते है रोज रोज क्या है पिछले साल तो फिलम देखने गए थे सारा प्रेम खतम प्रेम उसी के साथ संभव है जो हमारी सारी इच्छा को पूर्ण करें प्रेम उसी के साथ संभव है जो सत चीत आनंद महीं जो चीन महीं हो प्रेम उसी के साथ संभव है जिसकी कभी मृत्यू नहों है तो भक्त प्रतम प्रेम उसी के साथ संभव है जो हमारी सारी इच्छा को पुर्ण करे इस संसार में सारी इच्छा को पुर्ण करने वाले एक मात्र कृष्ण है इसलिए प्रेम मात्र कृष्ण के साथ हो सकता है आपको धन चाहिए तो धन के धनाध्य देवता बगवान से कृष्ण सोने की द्वार का रामायन में तो यहां तक लिखा दशरत धन दे की धन जल जाही धन धन देने वाले धन के दनाध्य देवता कुबेर जब इस पृत्वी पर अयोध्या के उपर अपनी दरश्टी करते थे तो उनको लज्या आ जाती थी राजा दश्रत और राम के पास इतना धन जो मैं स्वप्न में भी नहीं सोच सकता धन चाहिए कृष्ण देंगे आपको बल चाहिए कृष्ण देंगे सुन्दरता चाहिए कृष्ण देंगे यश चाहिए कृष्ण देंगे ज्यान चाहिए कृष्ण देंगे संसार में हमारी सारी इच्छा को पुरुन करने वाले एक मात्र कृष्ण इसलिए हमारा प्रेम मात्र कृष्ण से ही हो सकता है प्रतम दुसरा प्रेम उसी के साथ संभव हो सकता है जो चीनमई हो क्योंकि हम चीनमई आत्मा जो है चीनमई है सत चीत आनंद महीं है किसी दुखी आदमी से प्रेम करके क्या करोगे वो दुखी हमको भी दुखी करेगा तो सत चीत आनंद महीं आत्मा का प्रेम सत चीत आनंद महीं परमात्मा के साथ ही हो सकता है और तिसना हमारा प्रेम उसी के साथ हो सकता है जो शाश्वत है इस संसार में जितने लोगों के साथ हमेशा सोचते हैं कि ये मेरा प्रेमी ये प्रेमी ये प्रेमी कब तक रहेगा ओ प्रेमी हमारा प्रेमी आज हमको जितना आनन दे रहा है मरने के बाद उतना ही दूख देगा तो दूख देने वाले को प्रेम प्रेमी कहां से कहा जा प्रेमी तो उसे कहते हैं जो शाश्वत हैं इसलिए तो मारवाड की मिरा भाही ने कहा कि ऐसे पती के साथ विवाह करके मैं क्या करूं जो आज जिये और कल मर जाए ऐसे ए वर के साथ विवाग करके मैं क्या करूँ जो आज जीए और कल मर जाए मैं तो वरू मैं तो विवाग करूँ मेरे गिर्धर गोपाल से जिसे मेरा सुवाग्य अखंड हो जाए जिसे मेरा सुवाग्य अमर हो जाए अतह प्रेम यदि करना है, तो मेरा भाई की तर गोपी की तरो क्रिष्ण के साथ करेगा। क्योंकि हमारे प्रेम को पुर्ण करने वाले, एक मात्र कृष्ण है। क्रिश्ण ही हमारे प्रेम को पुर्ण कर सकते हैं तो धर्म का दुसरा अर्थ है क्या बताया था धर्म का दुसरा अर्थ है सुभाव आत्मा का सुभाव क्या है प्रेम करना और आत्मा का प्रेम क्रिश्ण के साथ ही हो सकता है इसलिए आत्मा का धर्म क्या है क्रिश्ण से प् और दर्म की तिसरी व्याख्या सब कुछ बदा देता हूं ताकि आपको भी समझ में आ जाए धर्म यहाँ पर पूछा आ गया धर्मान नारद्मनी धर्म की विशे में बताईए तो धर्म का तिसरा अर्थ है एक बार अजामिल प्रसंग में यम्राज जी के तीन दूतों ने अजामिल को बिलकुल मारते हुए अजामिल को शरीर से बाहर निकाल दिया और जैसे ही अजामिल को शरीर से बाहर निकाल अजामिल अपने छोटे पुत्र नारायन में आ सकते और मरते हुए अजामिल ने अपने पुत्र नारायन का नाम लिया शुकदेव को स्वामी कहते हैं मरते हुए जैसे ही अजामिल ने अपने भरतार नारायन का नाम लिया तुरंत भगवान नारायन भगवान विश्णु के चार पार्षद वहां पर सहसा प्रकट हो गए और तुरंद भगवान के पार्षदों ने हाथ में तल्वार लेकर उस यम्राज के दूद को कहा भागो यहां से यम्राज के दूद के जीवन में प्रथम बारे इसी घटना के हम जिसको लेने गए और कोई रोक रहा है बहुत सुन्दर प्रसंग यम्राज के दूद्त ने कहा सर्वे पद्म पला साक्षा पीत कोशे यवासस आप सब लोगों के हाथों में कमल है शंक चक्र गदा पद्म लेकर आये हो इतना सुन्दर जेन्यून वस्तर आपने पहना है दिखने में तो आप इतने सज्जन लगते हो लेकिन इतने सज्जन होते हुए भी इस पापी का पक्षे क्यों ले रहे हो कि यम्राज का वरंट निकला है इसको लेकर नरक में जाना है तो आप लोग हमारे काम में डिश्टरब क्यों कर रहे हो भगवान विष्णु के चार दूतों ने पूछा आप लोग कौन हो तो कहा हम धर्मराज के दूत हैं बोले होई नहीं सकता है भगवान विष्णु के दूत जान रहे थे लेकिन मजाक कर रहे थे बोले आप लोग यम्राज के धर्मराज के दूत नहीं हो हमें तो आप हो कि यम्राज thứ के तीनों दूट्सा बहुत संदों तहीं मन में तो Heb यम्राज के तीनों जोर दिखाया olsun हो यदि आप ध्रमराज के दूंठ हो तो जल्दी बता हो धर्मका अर्थ क्या है यहीं नहीं बता तो यह तलवार देख रहे हो ना तीनों के धर से मस्तक अलग हो जाएंगे अब देखें यहां पर प्रेम से पूछा गया धर्मान भागवतान नारज जी धर्म के बारें बता और वहां तलवार दिखा कर पूछा गया बताओ धर्म का अर्थ क्या है ने तो गला उड़ा यह तो तुरंत बोल दिया है क्योंकि धर्म राज के मुख से प्रवचन सुनेते भूद काल राज तुरंत कहते हैं वेद प्रणीतो धर्म येतत येत विपर्यय वेदो नारायन साक्षा वो लोग ऐसे ट्यून में नहीं बोले होंगे कि वहां तो तल्वार दीख रही थी वह तो सीधे बोल दिये वेद धर्म का अर्थ क्या है वेदों में जो लिखा है वो धर्म है अब तो हमें छोड़ो सीधे बोल दिये वेदों में जो लिखा है वो धर्म है धर्म की तिसरी व्याक्या धर्म किसे कहते हैं जो वेदों में लिखा गया है अच्छा तो बहगवान विष्ण के दूतने पूचा हमारा दूसरा प्रश्ण जल्दी जवाब दो ने तुमार दालेंगे तुम ऐसा कहते हो वेदों में जो लिखा हो धर्म है तो वेद क्या है बताओ जल्दी वेद क्या है तो कहते हैं वेद नारायन साक्षात ये वेद जो है साक्षात नारायन है स्वयंभू ये वेद नारायन के शरीर से नारायन के साथ से निकले हैं इती सुर्ष्रम देखो सरकार हमने कहीं पढ़ा नहीं है लेकिन सुर्ष्रम हमने इसा सुना है यम्राज जी के मुख से प्रवच्चन में हमने एक बार सुना था कैसा है धर्म का तिसरा आर्थ है जो वेदों में लिखा है उसे धर्म कहते हैं इस संसार में मनुष्य के लिए वेदों में कुछ करने लायक कर्म लिखें उसे धर्म कहा गया है और भक्तों सभी वेदों का सार है श्रिमत भगवत गीता सीधा वेदों में बिल्कुल क्लियर कहा गया है अहम सर्वस्य प्रभो इस संसार का प्रभू स्वामी भगवान एक मात्र कृष्ण है और कृष्ण की भक्ति करना यही इस दुनिया का सबसे बड़ा धर्म है कि मुझे नहीं लगता है इससे बड़ी धर्म की कोई व्याख्या होगी तो धर्म की तीन व्याख्या होई तीनों व्याख्या की अनुसार आत्मा के द्वारा परमात्मा की अर्थात भगवान कृष्ण की वक्ती करना, यही धर्म कहा गया है, और भगतो आत्मा सनातन है, आत्मा जो है सनातन है, और भगवान भी सनातन है, इस संसार में दोही वस्तु सनातन, बाकी सब का अंत निश्चित हैं, दोही वस्तु सनातन, एक तो आत्मा और दुसरी परमात्मा, भक्तो आत्मा के द्वारा परमात्मा की भक्ति करना, आत्मा सनातन है, परमात्मा सनातन है, तो सनातन आत्मा के द्वारा सनातन भगवान की भक्ति करना, इसी को सनातन धर्म कहा जाता है, इसी का नाम है सनातन धर्म, वेदो में इस सनातन धर्मका उलेक हुआ है और प्रतियेक जिवात्मा को यह सनातन धर्मका पालन करना है फलाना इस अंसार में कुछ कहते हैं कि मैं फलाना धर्मका हूँ मैं फलाने धर्मका हूँ मैं फलाने धर्मका इस अंसार में जितने भी धर्म बने हैं, ये अपने मन और अपनी बुद्धी के अनुसार बने हैं शास्त्र में तो एक ही धर्म का उलेक हुआ है और वो है सनातन धर्म यदि हम सनातन है यदि आत्मा सनातन है तो हमारा प्रमुख धर्म है सनातन धर्म का पालन करना है और वाकि जिन जिन लोग को जो समझ में आता है वो बोलते रहते हैं और नए नए धर्म बनाते रहते हैं परंतु मोल रूप से देखा जाए तो जीव का वास्तविक धर्म है सनातन धर्म और इसी सनातन धर्म को दूसरे शब्द में जैव धर्म कहा जाता है जो जीव का धर्म है और इसी सनातन धर्म को तिसरे शब्द में भागवत धर्म कहा जाता है जो नारद मुनी यहाँ पर पूछ रहा है धर्मान भागवतामस्तव धर्मान भागवतामस्तव तो नारद मुनी कहते हैं कि प्रभू तव आपको वसुदेव जी कहते हैं कि तव आपको हम भागवत धर्म के विशे में पूछ रहे हैं क्रिपया करके आप इस भागवत धर्म के विशे में उबदेश किजी नारद मुनी ने कहा क्यों भागवत धर्म के विशे में क्यों सुनना चाहते हैं कारण तब भागवत धर्म की विशेष्टा बताते हुए आधेश लोक में कहते हैं यान शुत्वा श्रद्या मर्त्यो मुझ्यते सर्वतो भयार एक बार भी अधी कोई व्यक्ति यान शुत्वा पालन करने की बात तो दूर रही भागवत धर्म को पालन करने के लिए नहीं का जा रहा है दर्मान भागवतान यान शुत्वा भागवत धर्म को यान माने जो व्यक्ति शुत्वा सुन लेता है एक बार भी यदि कोई भागवत धर्म के विशे में सुन लेता है तो मुच्यते सर्वतो भयात भागवत धर्म सुनने वाला व्यक्ति इस संसार के समस्त भई से मुक्त हो जाता है यहां तक मुरुद्यू के भई से भी मुक्त हो जाता है विचार किजिए इस दुनिया में सभी लोगों के जीवन में कुछ ना कुछ भई है चिंता है शोक है भूत काल में जो बात हो गई उस बात को याद करकर के शोक करते रहते हैं और भविश्य में जो बात होने वाली है उसको याद करकर के चिंता करते रहते हैं क्या होगा मेरे बच्चों का, क्या होगा मेरे परिवार का, बिजनेस का क्या, इतनी मंदी चल रही है शोक, चिन्ता और वर्तमान में व्यक्ति को बहुत बड़ा भई लगा हुआ है अनेको प्रकार के भई से व्यक्ति घीरा हुआ है परंतु सभी भयों में सबसे बड़ा भई यदी कोई है तो वह मृत्यू का भई है आदमी को और कोई भई हो ना हो परंतु मृत्यू का भई तो सब को होता है कुछ दिन पहले सुना एक आदमी एक सुटकेश में करोडों रुपे लेकर जा रहा था किसी चोरों को पता चल गया चार चोर आये बंदूख दिखा करने लगे पैसे देदो आदमी ने कहा ये भी ले लो और घर पे पड़ा है वो भी देदूंगा लेकिन मुझे छोड़ दो मरने का भई अपना पूरा जिवन जितनी महनत परिश्रम किया वह देने के लिए तैयार लेकिन मरना नहीं चाहता है एक मुसल्मान कभी ने तो एक शेर लिखा ओले आप ये मरने की बात मत किया करो क्योंकि जब मैं मरने की बात सुनता हूँ मेरी रूह काप जाती है मेरे रॉंगते खड़े हो जाता है मेरे मेरा मुख सुक जाता है लिखा डरती है रूह यारो और जीबी काप पता है मरने का नाम मतलो मरना भुरी बला है जब मैं सुनता हूँ मुझे मरना होगा जिस देव को मैं रात दिन सजा रहा हूँ खिला रहा हूँ पिला रहा हूँ और एक ना एक दिन इस देव को छोड़ना होगा यह देव एक दिन शम्षान के लकड़े की राख बन जाएगा जब मैं यह सोचता हूँ तो मैं काँप जाता हूँ मरने का नाम मतलो मरना बहुत बड़ा भाई है बले संसार में कोई आदमी बोल देता है कि अब तो भगवान की चिठी आ जाए और मैं चली जाओं, मैं चला जाओं बोलने के लिए तो बोल देता है लेकिन मृत्यू जब सामने होती है कोई मरना नहीं चाता है कुछ लोग संसार के फ्रस्टेशन के कारण टेंशन दुख के कारण आत्मत्या करने के लिए तयार तो हो जाते है परन्तो जीस समय आत्मत्या करते है तब उस समय उसको अफसोस होता है कि यदि मेरे शरीर को आग न लगाई होती तो अच्छा था यदि ट्रेन की पट्री के निचे न आया होता तो अच्छा उस अंतिम गड़ी में मुरुत्यू का बहुत बड़ा भई लगता साधरन व्यक्ति की बात नहीं कितना भी बड़ा वीर क्यों नहो मरने का भई सब को है सब लोग मरने से डरता है बगतो ऐसे मुरुत्यू के भई से भी यदि मुख तो होना है तो कहते हैं मुच्यते सर्वतो भयात है मुरुत्यू के भई से मुक्त होना है तो श्रिमत इस भागवत धर्म की कथा को श्रवन कर लेना चाहिए एक बार भी कोई इस कथा का श्रवन कर लेता है तो फिर मरने से नहीं डरता है और यदि मृत्यू आ भी गई तो उसे स्विकार कर लेता है और जो लोग भागवत दर्म का पालन नहीं करते नहीं सुनते वो मृत्यू को बुलाते रहते हैं हमारे भारत वर्ष में कथा है आप लोग जानते होंगे एक बुड़िया थी उसके बच्चे शहर में चले गए थे कोई काम नहीं करते थे पती मर चुके थे रोज सुबह जंगल में जाती लकड़े काड़ कर अपने गाउं में लेकर आती उसे बेच कर अपने जीवन जलाती और जब लगड़े की बोरी नहीं उठाई जाती थी और कष्ट होता था तब वो बुड़िया कहती थी कि अब तो भगवान मुझे लेने के लिए आजाए मरने के लिए तयार होंगे इतनी लंबी उम्बर भीत गई इतने सारे बच्चे हैं लेकिन फिर भी ये मेरा काम करना बंद नहीं हुआ क्या जीवन बर्बस ऐसे ही काम करते रहना है इससे तो अच्छा है में मर जाओं भगवान यदी आ जाए और मुझे तुरंद यहां से लेकर जाए बुड़िया ने बड़े रदई से भगवान को पुकारा भगवान सामने प्रकट हो गया बोले माता जी आपने मुझे बुलाया है आप बार-बार प्रेम से बुला रही थी तो मैंने सुना आपकी बात को आपने मुझे बुलाया मताजी क्या काम है तो कहां कि हां यह बोरी जो है जरहा मेरे सीर पर्चड़ा दो इसी के लिए आपको बुड़ा यह मरने का हार शे aún बोलने के लिए बोल देते हैं जहर पी जाओंगी ये कर दूंगा वो कर दूंगा परंतु मृत्यू का भैस अब को है परंतु भागवत धर्म को यान शुत्वा एक बार भी सुन लेता है मुझ्चते सर्वतो भयात वे सारे भैसे मुट्टों लाता है सर्वतो वयात महतो पुर्ण शब्द है मात्र मृत्यू के वैसे ही नहीं है कभी कभी बिजनेस करते हुए उठने वाली पाल्टी को भी कभी कभी हीरा बेच देते हैं माल बेच देते हैं फिर सोचते हैं यार ये पाल्टी उठ जाएगी ये भी भै लगा रहता है लेकिन जो कुछ भी हो रहा है मेरे कर्म के अनुसार हो रहा है ये कर्म के यतियति है उसको भई नहीं रहता है तो भागवत धर्म की ये महिमा है लेकिन एक शर्तै किशो मैय कि सुनने के लिए शु्टा चाहिए यान शुत्व Parent Shraddha या मरत्यों या नशुत्वा श्रद्या मरत्यों श्रद्या श्रद्धा चाहिए श्रद्धा का अर्थ है विश्वास ऐसा विश्वास कि मैं जो सून रहा हूं बस यही मेरे जीवन का कल्यान है व्याकरण के अनुसार यदी देखा जाए तो श्रद्धा का विश्लेशन होता है श्रद्ध और धा श्रद्ध का अर्थ होता है सत और धा का अर्थ होता है धारण करना अर्थात भगवान को दारण करना अर्थात भगवान को प्राप्त करने के लिए जो उबदेश है उस उबदेश को पुर्ण रुप से धारण करना इसे श्रद्धा कहा जाता है और चैतनिय महाप्रभु कहते है श्रद्ध शब्दे विश्वास कहे सुद्रण निश्चय क्रिष्ण भक्ति कहले सर्व कर्म कृत है सुद्रण निश्चय होना इसे श्रद्धा कहा जाता है विश्वास तो विश्वास होना चाहिए भागवत के प्रारम में यह बात कही ग सर्वप्रथम जिस ग्रंथ से यह कथा कहीं जा रही है उस ग्रंथ के उपर श्रद्दा होनी चाहिए कि इस ग्रंथ में जो है भागवत में जो लिका है हमारे लिए हैं और इसका पालन करना यह हमारा धर्मा दुसरा इस ग्रंथ के प्रतिपाध्य विशई वेदो के और भागवत के प्रतिपाध्य विशई क्रिष्ण के उपर श्रद्दा होनी चाहिए और तिसरी इस भागवत को बोलने वाले आचार्य के उपर श्रद्दा होनी चाहिए जब ये तीन श्रद्दा पूर्ण रूप से यदी हो जाए तो भागवत का पूर्ण फल प्राप्त हो जाता है इसलिए है नारद मुनी हम आपके मुखारविंद से भागवत धर्म क्या उदेश सुनना चाहते हैं जब वसुदेव जी ने यह पूछा तब नारद जी कहते हैं वसुदेव जी आप छोड़ो ना क्या भागवत धर्म का उदेश ये सब तो संसार के साधरन मनुष्य के लिए आप तो भगवान के पिता हो भगवान के पिता को भई भागवत धर्म की जरूरत है भागवत धर्म का पालन करके जो फल है वो फल तो आपको मिल गया है ये सारे धर्म का सारे कारियों का फल भगवान कृष्ण है वो तो आपको मिल गया है जैसे भगवान को देख कर जीव को वैसे आनन होता है रामयने में लिखा है जैसे जनम से कोई अंधा हो अचनक आांखे मिल जाए और रोगी को अचनक कोई डॉक्टर मिल जाए जितना आनन्द होता है उतना आनन्द भगवान को देख कर होता है और किसी दरिद्र आदमी को पारस्मनी प्राप्त हो जाए तीन द्रश्टान दिये गए ऐसे साक्षाद भगवान आपके घर पर है आप तो इतने महान हो वसुदेव जी आपको ये भागवत धर्म की कता सुनने की जरूरत नहीं है आप बहुत महान हो ये नारद जी कहते है तब वसुदेव जी कहते है नहीं नारद मुनें प्रभू मैं महान नहीं हूँ प्रभू मेरे जिसा मूर के संसार में कोई नहीं है